नमस्कार दोस्तों, Bihar मेगा प्रोजेक्ट के Part 3 में आप सभी का स्वागत है। हाँ जी दोस्तों, हमने दो सीरीज बनाई है, Part 1 और Part 2। अगर आप अभी तक नहीं देखे हो तो प्लीज़ जाकर देखें, मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो प्लीज़ वहां जाकर पूरी वीडियोस को जरूर देखें। गाइस, टाइम को वेस्ट ना करते हुए हम लोग वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि Bihar में अगले कौन-कौन से बड़े-बड़े प्रोजेक्ट आने हैं। गाइस, जो हमारा पहला बड़ा प्रोजेक्ट है, हाँ जी दोस्तों, जो हमारा फर्स्ट मेगा प्रोजेक्ट है जिसका नाम है कच्ची दरगाह से लेकर बिदुपुर तक एक 6 लेन ओवर ब्रिज बननी है जो कि गंगा रिवर पर होगी। हाँ जी दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के तहत पटना को हाजीपुर से कनेक्ट किया जाना है, जो कि 2023 तक पूरी कंप्लीट होने की खबर आती रहती है। बहुत ही वाइड ब्रिज बनाई जा रही है जो कि बिल्कुल 6 लेन हाईवेज होगी। हाँ जी दोस्तों, ये अक्सर हमको बड़े-बड़े शहरों में देखने को मिलता है, बट ये ब्रिज अब Bihar में भी देखने को मिलेगी जो 6 लेन हाईवेज होगी। गाइस, जो हमारा सेकंड मेगा प्रोजेक्ट जिसका नाम है पटना कोलकाता एक्सप्रेसवे। हाँ जी दोस्तों, इस प्रोजेक्ट की कुल लंबाई 450 किलोमीटर है। इस प्रोजेक्ट के तहत पटना से कोलकाता जाने वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा सुविधा होगी। अभी Bihar में एक एक्सप्रेसवे है बट वो ज़्यादा एक्टिव नहीं है, वो बहुत ही ख़राब दशा में है। इसी को देखते हुए इसे भारतमाला के तहत इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया है और इसे 6 लेन हाईवे की तरह ही बनाया जा रहा है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। अभी पटना से कोलकाता जितना टाइम लगता है उसके आधे हो जाएंगे जब ये प्रोजेक्ट बनकर तैयार होगा। तो अब इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या सोचते हैं, क्योंकि ये Bihar के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। काफ़ी लंबे समय से इस प्रोजेक्ट की डिमांड थी, बट फाइनली इसे भारतमाला प्रोजेक्ट के तहत इसे शामिल किया गया और आने वाले 2023 या 24 तक पूरी तरह से बनकर तैयार भी होने की ऐसी रिपोर्ट आती रहती है। हमारा जो थर्ड मेगा प्रोजेक्ट है जिसका नाम है इंटरनेशनल राजगीर स्टेडियम। हाँ जी दोस्तों, इस क्रिकेट स्टेडियम को इस स्टेडियम को बीसीसीआई द्वारा बनाया जा रहा है। हाँ जी दोस्तों, इस प्रोजेक्ट की सबसे खास बात है कि यहाँ पे क्रिकेट की स्टेडियम होने के साथ साथ छोटे बड़े बहुत सारे स्टेडियम देखने को मिलेगा और इस प्रोजेक्ट के तहत पूरे अगल बगल वाले एरिया को पूरी तरह से अच्छे तरीके से डेवलप किया जाना है। अच्छे पार्क, बड़े बड़े buildings, malls, restaurant, shopping complex इत्यादि देखने को मिलेगा। इस प्रोजेक्ट को राजगीर रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत डेवलप किया जा रहा है। हम सभी को पता है कि Bihar को एक वर्ल्ड क्लास टूरिस्ट स्पॉट की बनाने की कोशिश की जा रही है। इसी के तहत ये सारे प्रोजेक्ट को अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर देने की कोशिश की जा रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पे आए। इस प्रोजेक्ट को बीसीसीआई द्वारा बनाया जा रहा है जो कि तकरीबन 750 करोड़ की लागत से बनाया जा रहा है। तो गाइस, अब इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या सोचते हैं प्लीज़ हमारे comment सेक्शन में जरूर बताएं। गाइस, हमारा फोर्थ प्रोजेक्ट है जिसका नाम है पटना मेट्रो। हाँ जी दोस्तों, पटना मेट्रो हम सभी को पता है, जो भी पटना से बिलोंग करते होंगे, जो भी Bihar से बिलोंग करते होंगे, वो सभी को पता है कि पटना मेट्रो का काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, तो होना ही चाहिए था, बट ये काफ़ी लंबे समय बाद यहाँ पे आया है। हाँ जी दोस्तों, इसका पूरा का पूरा क्रेडिट मोदी गवर्नमेंट को जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जब बीजेपी की सरकार थी तो उसी के तहत ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है और अभी यहाँ पे काफ़ी तेज़ी से काम चल रहा है। ये प्रोजेक्ट Bihar के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था। 2030 तक यहाँ पे मेट्रोज में आप घूम सकेंगे। मेट्रो से कहीं भी जाना होगा तो कम से कम समय में आप मेट्रो से जा सकते हैं। प्रोजेक्ट को तकरीबन 13,700 करोड़ रुपए में बनाया जा रहा है।
और इस प्रोजेक्ट की जो सबसे खास बात है कि इस प्रोजेक्ट को तकरीबन पाँच फेज में बनाया जा रहा है। हाँ जी दोस्तों, फर्स्ट फेज और सेकंड फेज का काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। फर्स्ट फेज की बात करूँ तो ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर और नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है। फेज वन में अगर मैं ईस्ट से वेस्ट कॉरिडोर की बात करूँ तो यहाँ पे दानापुर से लेकर खैमनीचक तक बनाया जाना है। अगर मैं फेज वन की नॉर्थ से साउथ कॉरिडोर की बात करूँ, पटना आईएसबीटी से लेकर पटना रेलवे स्टेशन तक बनाया जाना है। गाइस, हमारा अगला प्रोजेक्ट जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और सब सबसे इंपॉर्टेंट comment सेक्शन में जाके अपना फीडबैक जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं हम लोग अगला प्रोजेक्ट जो कि हमारा fifth project construction of convention centre of Bodh Gaya. हाँ जी दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के तहत बोध गया में एक कन्वेंशन सेंटर बनाया जाना है और इसके तहत पूरी बोध गया को एक बहुत ही वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर देने की तैयारी की जा रही है। हम सभी को पता है कि बोध गया बहुत ही फेमस टूरिस्ट प्लेस है। यहाँ पे कई सारे हर साल तकरीबन 10 से बीस हज़ार फॉरेन टूरिस्ट यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे इसी चीज़ को देखते हुए यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को काफ़ी तेज़ी से डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। इसी के तहत कई सारे मेगा प्रोजेक्ट को लॉन्च किए गए हैं जो आने वाले टाइम में Bihar में बोध गया बहुत ही अच्छे तरीके से डेवलप किया हुआ दिखेगा। और सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ की जो सबसे खूबसूरत बात है कि इस एरिया को बोध गया के अगल बगल जितने भी एरियाज हैं उसे रिकंस्ट्रक्ट किया जाना है। आने वाले टाइम में बोध गया को बहुत ही अच्छे तरीके से डेवलप किया जाना है और एज अ बिहारी आप सभी को इस चीज़ के लिए प्राउड फील होना चाहिए कि हमारे Bihar में भी कुछ काम हो रही है, हमारे जितने भी पुराने विरासत है उसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करने की कोशिश की जा रही है, उसे अच्छे तरीके से डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। आने वाले 2030 से 35 तक अब जितने भी Bihar में मेगा प्रोजेक्ट्स को अभी लॉन्च किए गए हैं वो सारे के सारे कंप्लीट होते हुए देखेंगे। उस वक्त आपको Bihar बहुत ज़्यादा बदला बदला सा नजर आएगा। तो ये थे Bihar के कुछ बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट। अब इस मेगा प्रोजेक्ट के बारे में क्या सोचते हैं प्लीज़ हमारे comment सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ comment भी जरूर करना। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।